Hello friends, welcome back to our channel. तो फ्रेंड्स, मैं लेकर आ गया हूँ एक और शानदार वीडियो और आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप अपने प्ले स्टोर की जो आईडी होती है उसकी country kaese change कर सकते हैं। बहुत ही शानदार ट्रिक बताने वाला हूँ और ईजी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप अपने प्ले स्टोर की आईडी ki country change कर सकते हैं। तो मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको पहले प्ले स्टोर को ओपन करना है और हमें ये कहाँ पर शो होती है कंट्री, तो देखिए प्ले स्टोर पर आपके प्रोफाइल के पिच-, प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शंस मिलेंगे। इनमें आपको सेटिंग पे क्लिक करना है और फिर ऊपर ही ऊपर आपको जनरल का ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर आपके पास पाँच छः ऑप्शन खुल जाएंगे। उनमें से आपको क्लिक करना है सेकंड ऑप्शन पे, अकाउंट एंड डिवाइस प्रेफरेंस पे। उन, उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिखाई देगा कि आपकी कंट्री कौन सी कंट्री की आईडी है। तो यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट की मेरी ये आईडी मैंने बना रखी है, तो आपको बताने के लिए मैंने यूनाइटेड स्टेट कर रखा है। तो फ्रेंड्स, अब इसको मैं चेंज करके बताऊंगा, तो इसको चेंज कैसे करते हैं वो बताने वाला हूँ इस वीडियो में और इसकी ईजी ट्रिक बताता हूँ। तो बिना किसी तरीके के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको करना क्या है, पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है फिर से, और फिर आपको क्या करना है, आपको फिर से प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, थर्ड ऑप्शन पे जो पेमेंट्स एंड जो सब्सक्रिप्शन है उस पर क्लिक कर देना है और फिर आपको क्लिक करना है पेमेंट मेथड्स पे। और फिर ऐसा इंटरफेस ओपन होने के बाद आपको क्लिक करना है नीचे नीचे मोर पेमेंट सेटिंग पे, और फिर आपको क्रोम में इसको ओपन कर लेना है। ये थोड़ा नेट स्लो चल रहा है। फिर इसको क्रोम में ओपन होने के बाद जिस आईडी से आपका प्ले स्टोर की आईडी लॉगिन है, जिस जो आईडी उसको आपको गूगल क्रोम में लॉगिन कर लेना है। उसको लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको कॉर्नर में थ्री लाइंस दिखाई दे रही होगी, उन पर क्लिक करना है आपको। उस पर क्लिक करने के बाद आपको फिफ्थ ऑप-, फिफ्थ ऑप्शन मिल रहा होगा सेटिंग, उस पर क्लिक करना है। फिर उस पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा और वहाँ पर आपको जो सेकंड ऑप्शन है पेमेंट्स प्रोफाइल का, वहाँ पर आपको कंट्री का और रीजन ऑप्शन मिल रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। बेसिकली उस पर क्लिक करने के बाद क्रिएट न्यू प्रोफाइल पे क्लिक करना है और फिर उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। फिर जो आपको ऑप्शन मिलेगा वहाँ से आप अपनी कोई भी कंट्री करना चाहते हैं, दूसरी कंट्री, वहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो मेरी यूनाइटेड स्टेट की है तो मैं country change करता हूँ, मेरी कंट्री है इंडिया, तो मैं इंडिया कर देता हूँ।
तो मैंने यहाँ इंडिया कर दिया है, आप अपनी कंट्री सेलेक्ट करके कंटिन्यू कर दें। यहाँ पे कंटिन्यू करने के बाद कुछ ऐसा पेज ओपन होगा, उस पर आपका अपना एड्रेस लिखना है। एड्रेस टू लाइन को आप खाली छोड़ सकते हैं और टाउन या सिटी में आप अपनी सिटी का नाम लिख दें। पास कोड में आप अपना पिन कोड लिखना है उसमें और स्टेट, अपना स्टेट डाल दो। मैं जयपुर से हूँ तो इसमें जयपुर तो नहीं होगा, राजस्थान, ये राजस्थान पे क्लिक कर देना आपने अपने स्टेट पर। और ये इन्फॉर्मेशन फिल फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद जो आपकी आईडी है प्ले स्टोर की वो चेंज हो चुकी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने प्ले स्टोर को ओपन कर लिया है, जो कि मैं वापस से वहाँ पे ऑप्शन पे चला जाता हूँ, उस ऑप्शन पे, और आपको दिखाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले मेरा यूनाइटेड स्टेट था, अभी भी सेलेक्ट हो रखा है नीचे, लेकिन इंडिया आ चुका है। तो मैं यहाँ पर इंडिया पे क्लिक करके कंटिन्यू कर देता हूँ। तो अब वो स्विच हो रहा है और स्टोर वापस से दिखाता हूँ मैं आपको। रिफ्रेश होने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो कंट्री है यहाँ पे पहले यूएस था, अब इंडिया हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आप इसे कर कर जो आपके इंडिया में, आपके जो कंट्री में जो ऐप बैन है, जो कुछ भी ऐप कैसे भी हो वो बैन है, आप उससे दूसरी कंट्री में जो चल रहे हैं उनको आप दूसरी कंट्री की आईडी बनाकर आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ट्रिक आपको कैसी लगी और ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स की ये प्रॉब्लम ठीक हो सके। तो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।